नमस्कार दोस्तों, तो एक बार फिर से आपका स्वागत है NEGI JI BIO WALE classes में। और आज का जो हमारा टॉपिक होगा वो होगा ल्यूकोसाइट, है ना। ल्यूकोसाइट हमारा टॉपिक होगा। तो हमने जो है ब्लड की सीरीज़ को हमने स्टार्ट करा हुआ है और इससे पहले जो है मैं blood part one, part two, part three लेके आ चुका हूँ। अगर आपने वाली वीडियो नहीं देखी है तो प्लीज़ पहले वहाँ जाएँ और वो वाला पार्ट देख के आएँ। मैंने ब्लड वाले में जो स्टार्टिंग में जो है ब्लड के कुछ बेसिक्स बता रखे हैं जो जानना ज़रूरी है बिफोर यहाँ तक आने के लिए। तो पहले प्लीज़ वाली वीडियो वहाँ पे जाएँ और आपकी इजीनेस के लिए मैंने उसे बिल्कुल जो है सीक्वेंसली डाला हुआ है, है ना। मैंने बहुत सारे यूट्यूब चैनल देखा है वो वीडियो बना तो रहे हैं बट वो सीक्वेंसली जो है वो वीडियोस को प्रोवाइड नहीं करवा पाते हैं। तो मैंने वहाँ पे जो है सीक्वेंसली आपके लिए वहाँ पे डाल दी है। ऐसे ही मैंने सेल्स एंड सेल ऑर्गेनल्स के रिगार्डिंग जो है मैंने वहाँ पे वीडियो जो है डिटेल्स में डाल दिया। अगर आपको फिर भी लगता है कि उसमें कोई कमी है तो आप मुझे बताएँ, मैं उसे ठीक करूँगा और दोबारा से वो वीडियो जो है रिवाइज करके आपके लिए वहाँ पे डालूँगा। और पर्टिकुलरली अगर आप किसी टॉपिक पे अगर आप लेक्चर चाहते हैं तो प्लीज़ कमेंट बॉक्स में जाके बताएँ, मैं आपके लिए वो वीडियो जो है ईजी से ईजी फॉर्म में आपके लिए वाली वीडियो अवेलेबल कराने की कोशिश करूँगा जल्द से जल्द विथ कंटिन्यूइंग दिस टॉपिक। तो हम फिर वापस आ जाते हैं हम अपने ही टॉपिक पे बिना किसी डिले करे हुए, है ना। बाकी बहुत सारे यूट्यूबर जो हैं बीच बीच में लंबा खींच देते हैं, लेकिन हम वो नहीं करेंगे। तो ल्यूकोसाइट पर आ जाते हैं हम, जो कि हमारा आज का टॉपिक है हमारा, ठीक है। तो ब्लड मैंने बताया भी था कि ब्लड के पास जो है बहुत सारे कंपोनेंट है और बहुत सारे कंपोनेंट से मिलकर जो है ब्लड बना हुआ है। ब्लड अकेले नहीं बना हुआ है, उसके पास आरबीसीज हैं, डब्ल्यूबीसीज हैं, प्लेटलेट्स हैं, सर्टेन प्रोटीन्स हैं। अपने जो ये ब्लड है ये एंजाइम्स है ना, जो कि in the form of protein है, hormone again in the form of protein, सबको जो है कैरी आउट करा के ले जा रहा है ब्लड। और इसका काम है कि दूर दूर तक, है ना, बॉडी की जो है tip of the toe and even the head और जो हमारी हैंड की जो फिंगर्स है यहाँ तक ब्लड पहुंचाना, है ना। ब्लड जब अपने साथ ये सेल्स को ले जा रहा होगा जिनकी हम बात कर रहे हैं, लाइक आरबीसीज, डब्ल्यूबीसीज, आरबीसी हम पहले पढ़ चुके हैं, है ना। तो इसका मतलब कि ये जो अलग-अलग सेल्स हैं इनके अपने क्या हैं, अपने पर्टिकुलर फंक्शंस हैं, ठीक है ना। इतना क्लियर है आपको? ठीक। तो सपोज हम आरबीसी को जैसे हमने अभी इससे पहले पढ़ चुके हैं, तो आरबीसी का एक पर्टिकुलर काम क्या है, बॉडी के जो है हर एक सेल तक ऑक्सीजन को पहुंचाना, ताकि वहां पे जो है मेटाबॉलिक फंक्शन हो सके। अब बॉडी में एक सेल ने पर्टिकुलर फंक्शन पकड़ा है कि मैं जो हूं भैया ऑक्सीजन ही लेके जाऊंगा, तो ऐसे ही जो है दूसरी कैटेगरी के इसमें सेल हैं जिसका नाम ल्यूकोसाइट है, है ना, और उसको आप जानते हैं डब्ल्यूबीसी के नाम से भी। और ये सेल क्या करते हैं, हमारी बॉडी को जो है एक प्रोटेक्टिव फंक्शन प्रोवाइड करवाते हैं। एक तरीके से अगर हम कहें तो इम्यूनिटी प्रोवाइड कराते हैं और इस इम्यूनिटी से हम बहुत ज़्यादा वाकिफ़ हुए हैं किस दौरान, कोरोना पीरियड के दौरान, जहाँ पे हमने जाना कि बॉडी की इम्यूनिटी कितनी ज़रूरी होती है हमें बचाने के लिए, है ना। खाना पीना ये सब नेसेसरी तो है, बट उससे भी नेसेसरी है कि बॉडी की अच्छी इम्यूनिटी कैसे मेंटेन करी जा सके। उसी इम्यूनिटी को बनाए रखने में जो सेल्स हमारी बॉडी में मददगार साबित होते हैं वो और कोई नहीं, ये डब्ल्यू बी सीज ही होते हैं, जिनको हम कहते हैं वाइट ब्लड सेल्स, है ना, जिनको हम कह देते हैं वाइट, वाइट ब्लड सेल्स, या फिर इनको हम वाइट ब्लड कॉर्पस सेल्स भी कह देते हैं ना, कॉर्पस सेल्स भी, सॉरी कॉर्पस सेल्स भी कह देते हैं। तो अगर ये नाम कभी आए तो इस पर कंफ्यूज नहीं होना, ठीक है ना। तो हम जो है वाइट ब्लड सेल भी कहते हैं और वाइट ब्लड कॉर्पस सेल्स भी कहते हैं। तो वाइट ब्लड सेल्स करते क्या है हमारी बॉडी में? ये हमारी बॉडी में जो है एक तरीके से हमारी बॉडी को प्रोटेक्ट कर रहे हैं। और प्रोटेक्ट किससे कर रहे हैं? फॉरेन एजेंट से कर रहे हैं। अब फॉरेन एजेंट कौन-कौन से हो सकते हैं जो बाहर से आने वाले हैं? ये बैक्टीरिया हो सकते हैं, वायरसेस हो सकते हैं, है ना, पैरासाइट्स हो सकते हैं। तो सबका जो है अलग-अलग तरीका है और अलग-अलग मैकेनिज्म है हमारी बॉडी में टाइप ऑफ इम्यूनिटी को प्रोवोक करने के लिए या टाइप ऑफ सेल्स को प्रोवोक करने के लिए, है ना। ठीक है, इतना क्लियर है। क्योंकि जो है हर एक एंटीजन के लिए जो है हर एक स्पेसिफिक सेल वहाँ पे मौजूद होगा। वो हम जब आगे बढ़ेंगे तो वहाँ पे बात करते हैं। तो फिलहाल हम थोड़ा और आगे हम बढ़ते हैं। तो डब्ल्यू बी सी जो हैं प्रोड्यूस कहाँ पे हो रहे हैं? तो जो ये डब्ल्यू बी सी जो हैं प्रोड्यूस होते हैं, हमारी जो बोन मैरो होती है वहाँ पे जो है मल्टीपोटेंट स्टेम मल्टीपोटेंट सेल्स होते हैं एक्चुअली बोन मैरो के पास, जहाँ पे से जो है इनका प्रोडक्शन हो रहा होता है। Again these are called as haemopoietic stem cell. इन्हें क्या कह देते हैं, है ना, इनको कह देते हैं हीमोपोएटिक स्टेम, स्टेम सेल्स। ठीक है, तो होता क्या है, ये इतना समझ आ गया होगा, I hope आपको क्लियर है ये, कि जब हम, सॉरी, जो बोन मैरो के पास जो है मल्टीपोटेंट स्टेम सेल्स होते हैं, जहां से ये डब्ल्यू बी सीज बनते हैं और उनको हम कह देते हैं हीमोपोएटिक स्टेम सेल्स। ठीक है ना। तो पता कैसे चला कि यार डब्ल्यू बी सीज है या ल्यूकोसाइट ही है, या इसका नाम हम कुछ और भी तो दे सकते थे। तो अगेन मैं स्टार्टिंग में हम इस बारे में बात कर चुके हैं, बट अगेन आपको मैं रिवाइज करने के लिए सिर्फ यहाँ पे जस्ट छोटा सा हिस्सा बता रहा हूँ। और ब्लड वाले पोर्शन में मैंने इसे पूरा डिटेल में डिस्कस करा हुआ है फर्स्ट, फर्स्ट वाली पार्ट में, तो वहाँ जाके देख लेना आप उसे, ठीक है। बस मैं छोटा सा बता रहा हूँ ताकि आपको जल्दी से क्लियर हो जाए, ठीक है ना। जब हम जो है सेंट्रीफ्यूगेशन करवाते हैं ब्लड का, तो होता क्या है कि जो हमारा सबसे ऊपर वाला पोर्शन होता है उसको कह देते हैं हम प्लाज्मा, ठीक है ना, जो कि हल्का सा स्लाइटली येलोइश कलर होता है। फिर ये जो बीच वाली लाइन होती इसी इसको कहते हैं हम buffy coat, ठीक है। और जो लास्ट में जो आरबी, आरबीसी हमारे सेटल्ड मिलते हैं, रेड कलर वाला पोर्शन नीचे होगा। अब ये जो buffy coat वाला पोर्शन है यही जो है हमारा वाइट पोर्शन होता है और यही कैरी आउट कराता है हमारे कौन, ये डब्ल्यू बी सीज को ये कैरी करवाता है, या ये जो वाइट ब्लड सेल्स है इनको ये यहाँ पे कैरी आउट करवाता है। यहाँ पे से हमें पता चला कि भैया ये जो है इस buffy coat के पास कुछ ऐसे सेल्स प्रेजेंट है। अच्छा, तो वाइट ब्लड सेल्स की और क्या खास बात है, तो जो ये हमारा वाइट ब्लड सेल्स होता है इसके पास, इसके पास सॉरी न्यूक्लियस थोड़ा अच्छा नहीं बनाया है, इसके पास जो है न्यूक्लियस प्रेजेंट होता है, है ना। तो आरबीसी के पास न्यूक्लियस प्रेजेंट नहीं होता है और डब्ल्यूबीसी के पास जो है न्यूक्लियस प्रेजेंट होता है, ठीक है। तो I hope इतना क्लियर हो गया होगा। और ये भी याद रखने की ज़रूरत है कि जो buffy coat है वो किस किस के बीच में बनता है, प्लाज्मा और इरेथ्रोसाइट यानी कि आरबीसी के बीच में बनता है, ठीक। चलो ये भी क्लियर हो गया हमें। अब इन्हें वाइट ब्लड सेल क्यों कह रहे हैं हम, है ना, वाइट ब्लड सेल्स हम इन्हें क्यों कह रहे हैं, ठीक है। उससे पहले एक और पॉइंट क्लियर कर देते हैं हम। कभी कभार क्या होता है कि ये जो buffy coat होता है, buffy coat जो है ग्रीन कलर का दिखता है, ग्रीन कलर का दिखता है। तो ये ऐसा इसलिए हो जाता है क्योंकि वहाँ पे जो है न्यूट्रोफिल्स जो हैं बहुत ज़्यादा मात्रा में अगर वहाँ पे प्रेजेंट हैं तो इस कारण से जो है, है ना, वहाँ पे जो है ग्रीनिश कलर जो है हमें ज़्यादा दिखता है। और ऐसा इसलिए होता है क्योंकि इनके पास जो है एक certain kind of enzyme present होता है जिसको हम कहते हैं माइलोपरऑक्सीडेस, है ना। तो अगर ये ग्रीन कलर का दिख रहा है, है ना, अगर ये ग्रीन कलर का दिख रहा है तो इसका मतलब इसके पास क्या प्रेजेंट है, इसके पास न्यूट्रोफिल प्रेजेंट है, है ना, इसके पास न्यूट्रोफिल प्रेजेंट है। और ऐसा क्यों हो रहा है, क्योंकि न्यूट्रोफिल के पास जो है सर्टेन काइंड ऑफ एंजाइम होते हैं जिसका नाम है माइलोपरऑक्सीडेस, जिस कारण से उसका अपीयरेंस कैसा हो जाएगा, कैसा हो जाएगा, ग्रीन कलर का, है ना, मैंने बताया हुआ है यहाँ पे देखो ग्रीन कलर का, ठीक है। तो I hope इतना क्लियर हो गया होगा। अब वाइट कलर क्यों बोलते हैं, देखो तो ल्यूको का मतलब होता है, ग्रीक में ल्यूको का मतलब होता है वाइट, है ना, और साइट्स का मतलब होता है आपका सेल, ठीक है ना, इतना क्लियर है। तो ये इतना पोर्शन है जो हमें ध्यान में रखना है, ये इसका एक छोटा सा इंट्रोडक्शन वाला पार्ट था, ठीक है ना। अभी, अभी जो ये वाइट ब्लड सेल्स हैं, वाइट ब्लड सेल्स के पास और भी क्षमताएं हैं, जैसे कि वाइट ब्लड सेल जो हैं भैया, अगर सपोज एक कान का ये छोटा वाला पोर्शन है, हिस्सा है ये वाला, और यहाँ पे इन्फेक्शन हो जाए तो वहाँ तक ये डब्ल्यूबीसी कैसे पहुँचेगा, ये भी तो एक है ना मेन। तो डब्ल्यूबीसीज जो हैं ये क्या होते हैं, सपोज ये हमारी जो है ब्लड वेसल्स हैं, ठीक है ना, और ब्लड फ्लो जो है, है ना, ब्लड फ्लो जो है नीचे की तरफ है, नीचे की तरफ जा रहा है। तो ये जो हमारे डब्ल्यू बी सीज होते हैं, ये जो वाइट ब्लड सेल्स हैं, ठीक है ना, हाँ, मार्कर यार, चलो ये वाइट ब्लड सेल्स हैं, इनके पास इतनी क्षमता होती है इन वाइट ब्लड सेल के पास कि ये ब्लड के अपोजिट डायरेक्शन में भी फ्लो कर सकते हैं। मतलब ब्लड का फ्लो जो है ये है आपका, ये है ब्लड का फ्लो, है ना, ब्लड का फ्लो है डाउनवर्ड डायरेक्शन में, ब्लड का फ्लो है डाउनवर्ड डायरेक्शन में, डाउनवर्ड डायरेक्शन में, ठीक है। और ये जो वाइट ब्लड सेल्स हैं, ये जो डब्ल्यू बी सीज हैं, ये बॉडी इस ब्लड के अपोजिट में भी जो है ये ट्रेवल कर पा रहे हैं, ठीक है ना। तो कितना आ, मतलब ये पावरफुल है, मतलब डब्ल्यू बी सी एक तरीके से आप हमारी बॉडी में इतना समझ लीजिए। तो मतलब अगर कहीं पे भी, कहीं पे भी अगर इसे लगता है कि बाहर से कोई जो है कोई फॉरेन पार्टिकल आ गया है, अब वो एंट, कोई सा भी हो सकता है, बैक्टीरिया हो सकता है, वायरस हो सकता है, है ना, पैथोजन, कोई सा भी पैथोजन हो सकता है जो बाहर से आ गया है, डब्ल्यू बी सीज को जो है एक ट्रिगर मिलता है, एक स्टिमुलस मिलता है, ये जाते हैं तुरंत और वहाँ at the site of infection पे जो है ये डब्ल्यू बी सीज पहुँच जाते हैं। और ये जो डब्ल्यू बी सीज जिस प्रोसेस से जो हैं इन छोटी-छोटी कैपिलरीज को, है ना, बॉडी में हमारी जो है सर्टेन कैपिलरीज जो हैं ऐसे फैली हुई हैं, है ना, बिल्कुल जाल बना रखा है, तो इन कैपिलरीज को ये डब्ल्यू बी सीज जो पास ऑन करते हैं या वहाँ से उनके बीच में से होते हुए निकलते हैं, जिस मेथड से वो वहाँ से निकलते हैं उसको हम कह देते हैं डायापीडिसिस। डायापीडिसिस वो मैकेनिज्म है, है ना, कहाँ गया ये रहा, डाया, डायापीडिसिस वो मैकेनिज्म है जिस कारण, जिस मैकेनिज्म से ये इन वेसल्स को जो है, है ना, पास ऑन करके भी निकल जाता है और साइट ऑफ इन्फेक्शन तक पहुँचने के लिए जो है ये डब्ल्यूबीसी कुछ भी करेगा। मतलब कि ये डब्ल्यूबीसी जो है आपको बचाने के लिए कुछ भी करेगा, है ना। तो ये सबसे वफादार सेल है हमारी बॉडी में, है ना, सबसे वफादार सेल, मतलब बाहर से आपके अंदर किसी को भी नहीं आने देगा और अगर आ गया तो उसे छोड़ेगा नहीं, ठीक।
तो ये था डब्ल्यूबीसी के बारे में, ठीक है ना। ल्यूकोसाइट जाना हमने पहले, उसको डब्ल्यूबीसीज कहते हैं हम, ठीक है ना। कहाँ बनता है ये? बोन मैरो में बनता है। अगेन मल्टीपोटेंट सेल नाम की वहाँ पे जो सेल प्रेजेंट है और उनको कह देते हैं हम हीमोपोइटिक स्टेम सेल। इतना भी मैंने बता दिया था। फिर हमने बात करी थी कि हाँ भैया जो है buffy coat होता है और कैसा आता है, सेंट्रीफ्यूगेशन कराते हैं हम, जिस कारण से जो है इरेथ्रोसाइट नीचे सेडिमेंट हो जाता है और सबसे ऊपर वाले पोर्शन में हमारा आ जाता है प्लाज्मा, और जो बीच में हमें लेयर मिली वो होती है हमारी buffy coat. और इस buffy coat में भी जो सेल्स का जो एक लेयर बनती है वो भी अलग तरीके से बनती है, है ना। तो अगर आगे मैं इसे और डिटेल में डिस्कस करूँगा तो वहाँ पे मैं बताऊँगा, ठीक है ना। ये एक टिपिकल जो डब्ल्यू बी सी है वो कुछ इस तरीके से ही दिखता है, है ना। उसके पास ये न्यूक्लियस होता है और मल्टी लोब्ड न्यूक्लियस भी होते हैं इन डब्ल्यू बी सीज के पास, ठीक है ना। अब जो है, ठीक है, इसको थोड़ा सा मिटा देता हूँ। और डायबिटीज के मूवमेंट से जो है ये डब्ल्यू ये ब्लड वेसल्स जो हैं वहाँ मूव कर जाते हैं साइट ऑफ इन्फेक्शन पे, ठीक है ना। तो क्या याद रखना है कि यार ये पेन चल नहीं रहा है, कोई बात नहीं, ठीक है ना। जो डब्ल्यू बी सीज हैं इनका काम क्या है, है ना, site of site of infection पे पहुंचना, साइट ऑफ इन्फेक्शन पे पहुंचना, ठीक है ना। तो तो जो ल्यूकोसाइट है हमारा, जो ल्यूकोसाइट है या डब्ल्यू बी सी है, ये अगेन हमने इनको दो कैटेगरी में बांटा हुआ है, ठीक है ना। ग्रेनुलो ग्रेनुलोसाइट है ना, and a granulo a granulocyte. या पेन चल नहीं रहा है, पता नहीं क्या हो गया, है ना, एक सेकेंड, ग्रेनुलोसाइट हो गया है ना, पेन बड़ी दिक्कत करता है कभी कभी। Okay sorry guys, sorry for this, ठीक है ना यार, ठीक है। तो ये मैं पहले भी डिस्कस कर चुका हूँ वैसे, ठीक है ना, ब्लड वाले में, अगर आपने वहाँ देख लिया तो वीडियो कंटिन्यू कर लेते हैं, देख लो यहाँ पे भी, है ना, समझ ही आ जाएगा, याद ही हो जाएगा, रिवाइज ही हो जाएगा, और बता दूंगा कि इसको याद कैसे रखा जा सकता है, बहुत सारे लोग भूल जाते हैं क्योंकि, ठीक है ना। तो ग्रेनुलोसाइट के अगेन तीन पोर्शन होते हैं, ठीक है ना, सॉरी, है ना, एक हो गया आपका न्यूट्रोफिल, एक हो गया आपका, एक हो गया आपका न्यूट्रोफिल, ठीक है ना, दूसरा हो गया आपका यो इओसिनोफिल, इओसिनोफिल, ठीक है ना, और तीसरा हो गया आपका बेसोफिल, बेसोफिल, ठीक है ना गाइस। तो इतना क्लियर है ल्यूकोसाइट के, यानी कि जो हमारी डब्ल्यू बी सीज हैं, वाइट ब्लड सेल्स हैं, उनके जो हैं again it is divided into two parts, granulocytes and agranulocytes. नाम से ही पता चल रहा है कि इनके पास भैया अंदर कुछ ग्रेन्यूल लाइक स्ट्रक्चर प्रेजेंट हैं, और ये जो ए ग्रेनुलोसाइट हैं इसके अंदर वो ग्रेन्यूल लाइक स्ट्रक्चर प्रेजेंट नहीं है। और जो ग्रेन्युलोसाइट है हमारा, उसके अगेन हमने उसको हमने तीन पार्ट में कैटेगराइज करा हुआ है, न्यूट्रोफिल, इओसिनोफिल एंड बेसोफिल। और अब हम आ जाते हैं ए ग्रेनुलोसाइट पे। ए ग्रेनुलोसाइट को अगेन हमने दो पार्ट में डिवाइड करा है, जिनका नाम है मोनोसाइट एंड लिम्फो, लिम्फोसाइट, ठीक है गाइस। तो ये था ल्यूकोसाइट का कैटेगराइजेशन, ठीक है ना। तो ये एक छोटी सी इंट्रोडक्शन पार्ट था ल्यूकोसाइट के लिए, ठीक है ना। ज़रूरी था ये जानना कि ल्यूकोसाइट होता क्या है, डब्ल्यू बी सीज होते क्या हैं। आप चाहें तो जो जो मैंने बोला है आप उसको in the form of notes लिख सकते हैं, इंपॉर्टेंट ही है, है ना। और आपको जो है आप in the form of notes जो है उसे लिख सकते हैं, कैटेगराइज कर सकते हैं, ठीक है ना। तो ये था हमारा ल्यूकोसाइट वाला पोर्शन, डब्ल्यू बी सीज वाला पोर्शन। यहाँ हमने जाना कहाँ बनता है, कैसे बनता है, वाइट ब्लड सेल उसे क्यों बोलते हैं, सेंट्रीफ्यूगेशन में इसकी पोजीशन कहाँ पे आती है, किसके मिड में आती है, किसके बीच में आती है, है ना, टाइप किस उसमें हमने कैटेगराइज करा है डब्ल्यू बी सी को, है ना, ये सब हमने यहाँ पे जाना। और नेक्स्ट वीडियो में जो है हम इसे और डिटेल में पढ़ेंगे, जैसे कि <clears throat> सॉरी कि ये बन कैसे रहा है, इसके सर्टेन स्टेजेस क्या है, है ना, ये भी बहुत ज़रूरी है जानना कि वो स्टेजेस कौन-कौन सी हैं, ठीक है ना गाइज। तो फिर हम यहीं पे एंड अप करते हैं, वीडियो ज़्यादा लंबी नहीं रखेंगे हम, ठीक है गाइज। तो प्लीज़ है ना यार, चैनल को प्लीज़ आप देखते तो हैं पर सब्सक्राइब नहीं करते यार, तो पर सब्सक्राइब ज़रूर ज़रूर करें, ठीक है, लाइक करें, है ना, और कमेंट करके ज़रूर बताएं कि आपको वीडियो कैसे लगी। अगर आपको लगता है कि कुछ भी मॉडिफिकेशन करना है, चेंज करना है, पढ़ाने के तरीके में चेंज करना है, तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में जाके बता सकते हैं। मैं ज़रूर आपकी बात को जो है फॉलो अप करूँगा और हर वो तरीका निकालूंगा जिससे आपको मुश्किल से मुश्किल टॉपिक जो है आपको समझ में आए, है ना। मैं कोशिश करूंगा कि मुश्किल से मुश्किल टॉपिक जो है आपको इजी फॉर्म, इजी लैंग्वेज में आप तक ये वीडियोस, ये टॉपिक जो है मैं आप तक पहुंचा सकूं, ठीक है गाइस। तो प्लीज़ आपका सपोर्ट ज़रूरी है। Again thank you, keep supporting and take care.